नमस्कार साथियों, मैं चंदन आपके अपने यूट्यूब चैनल फौजी फोर्स एकेडमी पे स्वागत करता हूं। साथियों, आज इस वीडियो में बात करेंगे SSC GD 2022 का रॉ स्कोर और नॉर्मलाइज स्कोर कैसे चेक करेंगे। तो इस वीडियो में पूरा बने रहिएगा और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर कीजिएगा। साथियों, तो बात करते हैं इस वीडियो में। सबसे पहले आप जैसे ही आप अपने गूगल क्रोम को ओपन करेंगे तो उसमें सर्च करेंगे S S C dot N I C dot in. जैसे ही सर्च करेंगे कि आपके पास ये वाला एक इंटरफेस खुल के सामने आ जाएगा। ये इंटरफेस खुलने के बाद आप यहाँ पे अपना यूज़र नेम जो भी आपने क्रिएट किया है यूज़र नेम और जो आपने पासवर्ड दिया है वो पासवर्ड यहाँ पे फिलअप कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे ये कैप्चा को फिल कर देंगे। जैसे ही आप कैप्चा फिल करने के बाद आप लॉगिन बटन पे क्लिक करेंगे कि आपके पास ये वाला इंटरफेस, यहाँ पे home section, notice apply, admit card, answer key, result section, ऐसे आपके पास एक इंटरफेस खुल के सामने आ जाएगा। यहाँ पे आपको जाना है रिजल्ट एंड मार्क्स के ऑप्शन में, ठीक है, रिजल्ट्स एंड मार्क्स के ऑप्शन में आपको जाना है और जैसे ही आप यहाँ पे जाएंगे उसके बाद आपको यहाँ पे चला जाना है। उसके बाद यहाँ पे जैसे ही आप जाएंगे कि यहाँ पे सिलेक्ट एग्जामिनेशन आप सिलेक्ट करेंगे। आपका, आपका एग्जामिनेशन का नाम है SSC GD कांस्टेबल 2022। यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे और यहाँ पे सबमिट बटन पे जैसे ही क्लिक करेंगे कि आपका raw score, raw and normalization दोनों ही मार्क्स शो करेंगे। और यदि आपके पास एनसीसी सर्टिफिकेट है तो उसका भी मार्क्स आपको शो दिखाई देगा। तो साथियों, ये वीडियो कैसा लगा ज़रूर इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में बताइएगा। यदि चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को शेयर करना ना भूलिएगा। जय हिंद।